Hello everyone, welcome back to A A online solution. तो आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं विद्युत धारा का न्यूमेरिकल्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। डियर, आप ना numerical से पीछे मत भागो, बिकॉज numerical तो दो नंबर वाला सवाल में तो कंफर्म आना ही आना है, या तो ऑब्जेक्टिव सवाल में आ जाए या तो दो नंबर वाला सवाल में आ जाए। तो आपके एग्जाम में एक एक नंबर जो है बहुत ही काबिल होता है। अगर वो नंबर पीछे होता है, वो नंबर अगर छूट जाता है तो यार दिल से मतलब चोट लगने की आवाज़ आती है। तो आप ना इसको ठेस मत पहुंचाओ, कम से कम numerical जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना ये class 10th के लिए इतना काफ़ी है। जरूर पढ़ो और मन से पढ़ो, ये पूरी वीडियो देखो। मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कि आपको विद्युत धारा से numerical एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जो भी सवाल आएगा पूरा का पूरा आप हंड्रेड परसेंट बना पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ना। आप घबराइएगा नहीं कि सर इतना लंबा सवाल है, सवाल को मैंने इंग्लिश में भी कन्वर्ट कर दिया। तो जो कुछ बच्चे इंग्लिश वाले हैं, है ना, कुछ Hindi प्रेमी कुछ इंग्लिश प्रेमी है, तो इंग्लिश वाले इंग्लिश को देखेंगे, ठीक है। तो सवाल हमारा Hindi तक यहीं तक है, ठीक है, Hindi वाला सवाल है। तो यहाँ पर अगर पहली बार अगर आपने आया तो channel को फटाफट जल्दी से करना है सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सवाल देखिए हमारा क्या बोलता है, इस सवाल को ध्यान से देखेंगे। बोलता है कि यदि 8.0 मिली कूलाम्ब आवेश को अनंत से किसी बिंदु P तक ले जाने में किया गया कार्य 0.96 है, ठीक है, जूल है, क्या है, जूल है। तो P बिंदु पर विद्युत विभव क्या होगा। आपको सवाल पढ़ करके समझ लेना कि सवाल में लिखा हुआ क्या क्या है, सवाल में क्या क्या चीज मटेरियल दिया हुआ है, उस मटेरियल को वहां से निकालना है। सबसे पहला खूबी तो यही है, अगर जिसको ये खूबी आ गया वो आराम से बना लेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या चीज दिया हुआ पहले वो जानते हैं, ठीक है। पहले हमारा मिली कूलाम दिया हुआ, क्या दिया, कूलाम। आवेश को मतलब हम समझते हैं यहाँ पे सवाल को जब SOLUTION करेंगे तो सबसे पहले हमारा आवेश दिया हुआ है। आवेश को हम लोग कैसे लिखते हैं, क्यू से लिखते हैं। कैसे लिखते हैं, बिल्कुल लिखते हैं सर, क्यू से लिखते हैं। क्यू क्या दिया हुआ है, 8.0 मिली कूलाम, यानी कि एमसी लिख देंगे, ये एम से मिली, सी से कूलाम। तो ये आ, मिली कूलाम किसका मात्रक है, आवेश का मात्रक, पता है आपको। अनंत से किसी बिंदु P तक ले जाने में किया गया कार्य क्या है दिया हुआ, कार्य। आप देखिए इस बात को समझना डियर, कार्य यानी कि W है ना, वर्क दिया हुआ कितना, 0.96 है, और कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल। तो जूल से समझ लेना है कि ये जूल जो है मात्रक, जब भी सवाल होता है ना वो मात्रक में दिया होता सवाल, तो जूल किसका मात्रक है, कार्य का है। अब देखिए जो मिली कूलाम है ना डियर, इसको हमको मिली को हटाना पड़ेगा, यानी कि सिर्फ कूलाम में लाना पड़ेगा। तो इसको करना क्या पड़ेगा, 8.0 है, इसको 10 पर पावर माइनस तीन, मतलब हुआ कि इसको 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, है ना।
जैसे कि 8.0 को 10 पर पावर 3 से डिवाइड करेंगे, मतलब भाग करना पड़ेगा 1000 से, तो यही 10 पर पावर 3 ऊपर ले चले गए तो ऊपर ले चले जाएंगे तो ये प्लस जो 3 है वो क्या बन जाएगा, माइनस थ्री। आपको पता है ये बन गया हमारा क्या, कूलाम। समझ में आया ये बात को? जैसे कि वन बटा एक्स कैसे बनाते थे आप, तो एक्स को ऊपर ले जाते थे तो एक्स पर पावर माइनस वन हो जाता था, यहाँ पे वन है पावर, वहाँ पे माइनस वन हो जाएगा। तो दस पर पावर तीन, इस दस, दस पर पावर तीन को ऊपर ले गए, दस इंटू पर पावर तीन, तो ये पावर जो है माइनस बन गया, ठीक है, ये हो गया, ये चीज़ हमारा दिया हुआ है। अब क्या निकालता है, विद्युत विभव, यानी कि क्या निकालने बोल रहा, वी। तो अगर आपको इतना बनाने के लिए आ गया मतलब आपका 50% सवाल हल हो जाएगा। यही तो मेन हमारा खूबी है ना, ये जब निकालने आ गया तो हल हो जाएगा। अब चलिए, अब इसके बाद आता है फॉर्मूला। देखिए फॉर्मूला अगर आपको पता रहेगा तो आराम से बना लेंगे। तो लिखेंगे चूंकि V बराबर क्या फॉर्मूला होता है, W बाई क्यू, ये फॉर्मूला होता है W बाई क्यू। अब इसका हम लोग वैल्यू बैठाते हैं, ठीक है। देखिए W का वैल्यू क्या दिया हुआ, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स दिया हुआ जी, ठीक है ना। और Q का वैल्यू कितना है, अभी मैंने लिखा है एट पॉइंट जीरो इंटू दस पर पावर माइनस थ्री, ये दिया हुआ है ना, ये वाला दिया हुआ है, ठीक है, V का वैल्यू, क्यू का वैल्यू हो गया। अब इसको क्या करेंगे डियर, देखिए इसको क्या करेंगे, 10 पर पावर जो 3 है ना इसको ऊपर ले चल जाएंगे, कहाँ ले जाएंगे, ऊपर में। तो हम यहीं पे बनाते हैं जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, इसको ऊपर ले चल जाएंगे तो 10 पर पावर 3 बचेगा, मतलब ऐसे बचेगा, ठीक है ना। और ये है 8.0। अब देखो हमको पॉइंट पॉइंट काट, काट ले तो या तो नहीं काटे कोई दिक्कत नहीं, काट लीजिए कोई दिक्कत नहीं। अच्छा देखो 0.96 है, 0.96 है, इसको 10 पर पावर 3 का मतलब क्या हुआ, इसको 1000 से गुना करेंगे, तो जब गुना कीजिएगा तो आ जाएगा कितना, इतना आ जाएगा। 2 के बाद पॉइंट है, 2 के बाद पॉइंट यहाँ पे, यहाँ पे बैठा देंगे, यानी कि 960 आ जाएगा, ठीक है ना। पॉइंट है ना, पॉइंट है तो हट जाएगा, तो 960। देखिए इसको गुना करेंगे, ये 10 पर पावर 3 मतलब 1000 हो गया, 1000 को 0.96 गुना करेंगे तो 960 आ जाएगा और 8.0 हो जाएगा। आप इसको चाहो तो काट दो, है ना, काट, ये 0 के बाद पॉइंट है ना, इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। बारह अट्ठी छियानवे यानी कि 120, कितना हो गया 120। और ये वोल्ट है, अब वोल्ट का क्या होता है मात्रक, विभवांतर का मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। तो हमारा देखो ये क्या हो गया 120 वोल्ट। आया समझ में? ये सवाल आपको समझ में आ गया है तो दूसरा सवाल एकदम चुटकियों में बनाओगे आप, पक्का मैं बता रहा हूँ। चलो देखते हैं आप सवाल। देखिए 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच तीन आव तीन सी, आप देखो सी के लगा हुआ कूलाम, आवेश को ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा। भाई बहुत आसान सा सवाल है। देखिए आ, सवाल पहले दिया हुआ क्या है इसको जानते हैं, जो जो दिया हुआ उसको पहले लिखेंगे। 12 वोल्ट विभवांतर मतलब क्या दिया हुआ है, मतलब कि V दिया हुआ है, कितना दिया हुआ 12 वोल्ट। अब विभवांतर का मात्रक भी वोल्ट ही है और दोनों को V से लिखते ही हैं, तो खैर ये तो किस्मत वाली बात है ना। और तीन कूलाम, देखिए कूलाम सी, कूलाम किसका मात्रक है सर जी, कूलाम तो आवेश का मात्रक है, आपने मुझे बताया था, बिल्कुल मैंने बताया था। कूलाम जो है आवेश का मात्रक है। तो आवेश यानी कि कुलाम आवेश बराबर कितना है, तीन कुलाम लिख दिया, इतनी बातें लिख दिया। अब क्या निकालने बोल रहा, अब आपको निकालने बोला वर्क। देखिए वही फॉर्मूला आ गया ना, वही फॉर्मूला। तो चूंकि V बराबर W बटे Q होता है फॉर्मूला, है ना, ये फॉर्मूला होता है W बटे Q। अब हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो W बराबर क्या हो जाएगा, VQ हो जाएगा, और V का वैल्यू है बारह और Q का वैल्यू थ्री, बारह तिया छत्तीस, कितना। अब देखो जब छत्तीस है इसको क्या लिखेंगे, जूल, क्योंकि कार्य का मात्रा क्या होता है, जूल होता है। तब हमारा हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। समझ आया, ये हो गया हमारा राइट आंसर। कितना आसान सवाल था, बस आपको फॉर्मूला और जो सवाल में मटेरियल दिया उसको निकाल के बाहर लाना है। ये अगर खूबी आप में आ गया तो सवाल ऑटोमेटिक हल हो जाएगा। देखिए सवाल बनाते हैं, एक यदि एक तार 15 मिनट में 450 कूलाम आवेश प्रवाहित होती है एक तार से, ठीक है, तो विद्युत धारा का मान ज्ञात करना है। अब देखिए सवाल को ध्यान से देखिएगा, एक तार 15 मिनट में, हाँ ना, टाइम क्या दियो, मिनट किसका मात्रक है, अरे भाई मिनट जो है टाइम का मात्रक है, 15 मिनट। अच्छा आपको पता है टाइम का मात्रक क्या होता है, सेकेंड होता है। क्या होता है डियर, सेकेंड है, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ मिनट, तो जब भी ऐसा रहे ना सेकेंड, आपको पता है समय का मात्रक सेकेंड होता है, लेकिन यहाँ पर समय बराबर दे रहा मिनट में, तो हमको मिनट को सेकंड में बदलना पड़ेगा, और मिनट को सेकंड में बदलने के लिए साठ से गुना करना पड़ेगा, पंद्रह छक नब्बे, नौ सौ सेकेंड। अब हमारा सवाल बनेगा करेक्ट, नहीं तो अगर आप ऐसे ही बना दोगे तो चले जाओगे, मतलब नहीं बन पाएगा फिर आपसे, ठीक है ना। तो अब देखिए ये हो गया, अब क्या दिया 450 सी, सी मतलब कुलाम, और कुलाम किसका मात्रक है भाई साहब, आपको पता है कुलाम जो है क्यू का, क्यू से लिखते हैं, कुलाम जो है सी है, आवेश का मात्रक है, और आवेश को हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं, 450 कुलाम। यहाँ पे सी कैपिटल लिखो स्मॉल लिखो कोई हर्जा नहीं यार, ठीक है ना। ये हो गया, ये कुलाम दिया हुआ। अब क्या निकालने बोल रहा, विद्युत धारा यानी कि electric current, the value of current, और करंट को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, आई से। किससे डिनोट करते हैं हम लोग, आई से डिनोट करते हैं करंट को, आई बराबर वाट, यानी कि विद्युत धारा का मान एम्पियर होता है, लेकिन हम लोग आई से डिनोट करते हैं, आई बराबर वाट। अब देखो इसका फॉर्मूला, तो ये आधा 50% हमारा सवाल बन गया। अब 50% के लिए फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। तो देखो चूंकि हमारे पास फॉर्मूला होता है आई बराबर क्यू बाई टी, एक फॉर्मूला होता है ना, आई बराबर फॉर्मूला होता है क्यू बाई टी, देखिए ये फॉर्मूला होता है। अब ये फॉर्मूला अगर जिसको याद नहीं तो कैसे बनाएगा यार, सब कुछ पता होना चाहिए आपको ना, आई बराबर क्यू बाई टी। अब देखो क्यू का वैल्यू 450, अब टी का वैल्यू लिखेंगे 900, अगर आप टी के जगह पे पंद्रह लिखोगे तो आपका सवाल हो जाएगा हंड्रेड परसेंट गलत, ठीक है ना। और इसको काटा पेटी करो तो साढ़े हो जाएगा ना, ये तो सिंपल सी बात है, काट दो, दो से तो कट जाएगा, यानी कि वन बाई टू क्या है एम्पियर। इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। क्यों लिख रहा मैं, क्योंकि एम्पियर जो है विद्युत धारा का मात्रक है, इसलिए हमारा जीरो पॉइंट फाइव आंसर हो गया राइट। समझ में आ गया? एकदम एकदम पूरा प्रॉब्लम क्लियर करूंगा मैं आपको, डोंट वरी। पूरा क्वेश्चन देखना है आपको ध्यान से, थोड़ा सा वक्त लगेगा लेकिन वक्त आपका लग जाएगा, तो यही वक्त आपको आगे काम आने वाला। देखिए चौथा सवाल पढ़ते हैं। चौथा सवाल क्या बोलता है डियर, यदि एक बल्ब में तीन घंटे तक, बाप रे बाप, जीरो पॉइंट फोर एम्पियर धारा प्रवाहित किया जाए तो उसमें कितना आवेश। वही सवाल को उलट दिया गया। अब देखिए घंटा रहे, मिनट रहे, सेकंड रहे, समझना वो समय लिखा हुआ है, ठीक है। तो टाइम कितना दे रहा, तीन घंटा, मतलब तीन आवर। अब आपको पता है समय का मात्रक सर जी, समय का मात्रक तो हमने सेकंड पढ़ा, लेकिन यहाँ पे दिया घंटा, तो हमको घंटा को सेकंड में बदलना पड़ेगा। तो पहले घंटा को कर देंगे साठ से गुना तो बन जाएगा मिनट, है ना जी। घंटा को साठ से करेंगे गुना तो बन जाएगा मिनट, और मिनट को फिर कर देंगे साठ से गुना तो बन जाएगा सेकेंड। अगर इसको हम मल्टीप्लाई कर दें तो भी ठीक है, नहीं करें तो भी ठीक है। तो कर दो छः छः छत्तीस, छः छः छत्तीस से हो गया, और छत्तीस दिया छः तिया अट्ठारह, नौ तिया तीन तिया नौ एक दस, देखिए कितना आ गया एक सौ आठ और दो जीरो, इतना सेकेंड हो गया। चाहो तो कर दो, चाहो तो ना भी करो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। नहीं करने से बेहतर क्योंकि आगे कटेगा, है ना, नहीं भी करेंगे तो ऐसे चलेगा, ठीक है। अब देखो ये ये क्या दिया हुआ, धारा, मतलब देखिए ए लगा हुआ है, ए ए मतलब एम धारा है, विद्युत धारा। और विद्युत धारा को हम कैसे लिखते हैं, आई बराबर, विद्युत धारा को आई से डिनोट करते हैं जी। और ये एम्पियर है, एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है, जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। और क्या निकालने बोल रहा, कितना आवेश प्रवाहित होगा, मतलब क्यू निकालना है, क्यू बराबर वाट। देखिए अब चूंकि हमको फॉर्मूला पता है आई बराबर क्यू बाई टी, है ना जी, आई बराबर क्यू बाई टी फॉर्मूला पता है, तो इसलिए क्यू को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा, आई टी, क्या हो जाएगा, आई टी. अब देखो आई का वैल्यू कितना है, जीरो पॉइंट फोर है। अब टी का वैल्यू कितना है, हम पूरा लिखते हैं यही वाला, ठीक है, टाइम का यही लिखते हैं क्योंकि कटेगा यहाँ पे three into sixty into sixty. देखिए ये पॉइंट कटा, पॉइंट के नीचे दस आ गया है ना जी, जीरो जीरो यहाँ से उड़ा दो और कुछ बचा नहीं। अब इसको क्या करो, मल्टीप्लिकेशन कर दो, तो यहाँ पे कर दो चार तिया बारह, बारह छक बहत्तर, बहत्तर को छः से गुना करो, छः दूना बारह, सात दूना सात छक बयालीस, एक तैंतालीस, एक जीरो। देखिए कितना गया, तैंतालीस बीस, तैंतालीस बीस क्या होगा, कूलाम, क्योंकि हम लोग आवेश निकालना है तो कूलाम हमारा राइट आंसर होगा। समझ में आ रहा?
कितना आसान से, बस इसमें कैलकुलेशन है तो कैलकुलेशन का तो मास्टर आप लोग बन ही गए हैं ना, मैथ बनाते बनाते। हमारा आंसर हो गया चार सौ तैंतालीस बीस कूलम। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। आगे सवाल है, एक प्रतिरोधक के सिरों पर बैटरी जोड़ने से वोल्ट मीटर का पठन 10 वोल्ट। इतना बड़ा सवाल देख के गड़बड़ा मत जाइएगा सर, इतना लंबा लंबा सवाल। अरे भाई यार आपका हिंदी सवाल यहीं तक है, बाकी इंग्लिश लवर यहाँ से पढ़ेंगे, है ना। तो सिरों पर बैटरी जोड़ने से 10 वोल्ट मिलता है। अब बताइए क्या है 10 वोल्ट? ये जैसे जैसे सवाल पढ़ेंगे वैसे वैसे लिखते जाएंगे, यानी कि V बराबर कितना दिया है 10 वोल्ट, विभवांतर है भाई, है ना। चलिए, यदि प्रतिरोधक में 0.05 एम्पियर, देखो कहीं कहीं एम्पियर कहीं धारा लिखता है, यानी कि ये क्या है, ये है सर विद्युत धारा I बराबर दिया हुआ है 0.05 एम्पियर, क्लियर है, होती है तो उसका प्रतिरोध निकालना है, यानी कि R बराबर वाट। अब बताओ भाई R का वैल्यू निकालना है, तो चूंकि हम जानते हैं जी V बराबर I R, जानते कि नहीं जानते, V बराबर I R formula होता है। अब R हमको जब निकालना है तो V बटे I हो जाएगा। अब इसको कर दो डिवाइड, V का वैल्यू 10 और I का वैल्यू 0.05। अब इसको कैसे बनाओगे, इजी है ना बनाने के लिए। इसको जब काटोगे, देखिए इसको इस पॉइंट को काटेंगे तो नीचे आ जाएगा कितना 100, और यही 100 चल जाएगा ऊपर जाएगा ना, भाग को गुना पलटेंगे तो ये सब तो पता आपको, पाँच दूना दस कितना गया दो सौ, कितना गया दो सौ। और क्या लिखेंगे आर है ना, और आर मतलब प्रतिरोध, और प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है सर जी, प्रतिरोध का मात्रक तो आर ओम होता है, ओम हो गया हमारा आंसर। कितना हल्का सा सवाल है, मतलब दो नंबर आपको लंबा लिखने से अच्छा है कि इसको बना दो, है ना। लेकिन इसका तो मटेरियल निकालना आपको पता होना चाहिए और फॉर्मूला, बिना फॉर्मूला तो बनेगा नहीं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। 220 वोल्ट स्रोत से, देखिए हम इसको पढ़ते जाते हैं लिखते जाते हैं। 220 वोल्ट, अभी क्या दिया हुआ, अब आपको बनाने आ जाएगा, एकदम ऑटोमेटिक बनाने आएगा। 220 वोल्ट मतलब V बराबर 220 वोल्ट। अगर आप लाइव के बाद देख रहे हो तो वीडियो को रोक के बनाना पड़ेगा, ठीक है ना। 220 वोल्ट स्रोत से विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध 110 ओम है, क्या दिया हुआ है 110 ओम, क्या है प्रतिरोध है, मतलब R बराबर 110 ओम हो गया, R बराबर 110 ओम हो गया। कितना विद्युत धारा प्रवाहित होगा, मतलब कि I निकालना है भाई साहब, वही फॉर्मूला को उलट फेल कर दिया है। तो लिखेंगे चूंकि V बराबर I R formula होता है, या तो आप डायरेक्ट I का फॉर्मूला लिख सकते हैं, डायरेक्ट आप I बराबर V बटा R भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। हम यहाँ पे दिखा दें चूंकि V बराबर क्या होता है I R होता है। अब इसी से मैंने I निकाल लिया। अब I बराबर V बटे R, तो V का वैल्यू है दो सौ और आर का वैल्यू है 110, काटा पीटी कर दो, 110 दूना 220, यानी कि यहाँ पे प्रतिरोध 100, हाँ ठीक है, तो कितना गया 2 ओम, कितना गया 2, अच्छा आई है ना 2 एम्पियर, क्या होगा 2 एम्पियर राइट आंसर, क्योंकि विद्युत धारा निकालना है इसलिए लिखेंगे 2 एम्पियर। क्लियर है? तो ये हमारा सवाल हो गया है 6 नंबर। अब फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। सवाल मैंने इतना लाया है कि आपको ना किसी भी सवाल में किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है, इसलिए वीडियो को पॉज नहीं करना है, रोकना नहीं, फटाफट बढ़ते जाना है। चलिए देखिए सातवां सवाल पढ़ते हैं डियर। सातवां सवाल देखिए क्या बोलता है कि किसी 4 ओम, जैसे जैसे दिया उसे पहले लिख लो। देखो आ, 4 ओम यहाँ लिखा है ना, 4 ओम यानी कि आर बराबर 4 ओम, क्योंकि ओम जो है प्रतिरोध का मात्रक है, ठीक है, से प्रति सेकेंड, देखिए प्रति सेकेंड 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है। अब बताओ ऊष्मा उत्पन्न हो रही, ऊष्मा 100 जूल है ना, ऊष्मा उत्पन्न हो रही, तो प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर क्या होगा, मतलब भी निकालना है। और ये जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही है यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जो उत्पन्न हो रही है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। ये जो 100 जूल है ना, आपको पता है, आपको पता है एक चीज़, देखो प्रति सेकेंड, प्रति सेकेंड 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही, प्रति सेकेंड 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही। आपको ये फॉर्मूला पढ़े, P बराबर डब्लू बाई टी, पढ़े कि नहीं, P बराबर डब्लू बाई टी। अब जो ये जो W है ना, W का मात्रा क्या होता है, जूल प्रति सेकेंड। देखिए यही तो दे रहा, जूल प्रति सेकेंड यही दे रहा है यहाँ पर। यहाँ पे आपको जो दे रहा है ना, जो लिख रहा है यहाँ पे, आ, यही बातें बताने की कोशिश कर रहा है कि आपको क्या निकालना है डियर है, ठीक है। यहाँ पे जो बोल रहा जूल प्रति सेकेंड, जूल जैसी बोल दे, जूल प्रति सेकेंड, देखिए जे से जूल हो गया, जूल प्रति सेकेंड बोल दिया जाए तो इसको जे से कार्य मत समझना है ना, कार्य जूल प्रति सेकेंड बोल दिया जाए मतलब ये हमारा पी दिया हुआ पावर, यही तो होता है पावर, यानी कि पावर का वैल्यू यहाँ पे क्या लिखें, जूल प्रति सेकेंड, मतलब जूल प्रति सेकेंड। ऐसे आप इसको चाहो तो 100 वाट बोल सकते हो। पावर का मात्रा क्या होता है, वाट होता है, तो यहाँ पे वाट लिखेंगे। समझ में आ रहा है, इस बात को समझो। P बराबर डब्ल्यू बाई टी फॉर्मूला होता है, डब्ल्यू का मात्रा जूल, टाइम का मात्रक सेकंड, जूल प्रति सेकंड, और यही बोला प्रति सेकंड जैसे ध्यान है, नहीं तो यहाँ पे बंदा पक्का गड़बड़ हो जाएगा, यहाँ पे जूल को वर्क समझ लेगा, कार्य समझ लेगा, गलत बना देगा। तो तुमको समझना जूल प्रति सेकंड बोल रहा, प्रति सेकंड जूल 100 जूल मतलब जूल प्रति सेकंड, एक सेकंड में इतना जूल उसमें उत्पन्न हो रहा, मतलब ये पी का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, विभवांतर भी बराबर। अब देखिए भाई भी बराबर निकालना आपको, हम्म बहुत अच्छा सवाल। अब देखिए चूंकि आपको फॉर्मूला याद होना, मैंने बताया था कि P का बहुत तरह का फॉर्मूला होता है, तो एक P का फॉर्मूला होता है we square बटे P, we square हाँ भी स्क्वायर बटे आर होता है, ये फॉर्मूला होता है, भी स्क्वायर बटे आर ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। मैंने बताया था आपको जब numerical मैंने बताया फॉर्मूला बता रहा था उसमें मैंने बताया था पी का वैल्यू, तो P बराबर भी स्क्वायर बटा आर एक फॉर्मूला होता है। अब हमको क्या निकालना है, आर निकालना है ना, तो क्रॉस गुना कर लेंगे, तो यानी कि सॉरी भी निकालना है तो क्रॉस गुना कर लेंगे, क्या होगा, P गुना आर हो जाएगा, P गुना आर हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, अब आपको पता है जी P का वैल्यू कितना है दिया दिया हुआ है 100 दिया हुआ है, R का वैल्यू कितना दिया हुआ है 4 दिया हुआ है, तो कितना हो गया 400 दिया हुआ है। और आपने मैथ में बनाया है जब स्क्वायर को इधर ले चले जाएंगे तो ओवर रूट बन जाएगा, और ये 400 का कितना होता है वर्गमूल 20 होता है, ये हमारा क्या वोल्ट हो गया राइट आंसर। कितना आसान से सवाल को बना लिए, बस आपको यहाँ पे समझना है कि ये क्या दिया हुआ है प्रति सेकंड जूल, तो ये आपको याद रखना है। P बराबर W by T formula होता है जूल प्रति सेकंड, W का मात्रक जूल, टाइम का मात्रक सेकंड, जूल प्रति सेकंड, मतलब ये P दिया हुआ, पावर दिया हुआ है, है ना, नहीं तो बहुत से बना J का मतलब कार्य समझ लेगा। समझ में आ गया सवाल? चलिए तो कुछ सवाल को प्रैक्टिस करना पड़ेगा तभी तो समझ में आएगा। अब देखिए सवाल नंबर आठवां पढ़ते हैं जी। बोलता क्या है कि किसी कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट, देखिए जैसे दिया उसे लिख देते हैं 220 वोल्ट, यानी कि V बराबर 220। घबराइएगा मत, सवाल देखिए इतना बड़ा सवाल दिए सर, तो ये तो इंग्लिश वाला है, तो इतना दूर तो इंग्लिश वाला है, अब बच्चे बच्चा इतने दूर यहीं तक देखिए आप, है ना, Hindi वाले हैं। 220 वोल्ट विद्युत स्रोत, इंग्लिश वाले, इंग्लिश लवर डियर, आप लोग मायूस मत होना, क्योंकि मैं यहाँ पे जो वर्ड लिख रहा हूँ Hindi वाला वर्ड नहीं बल्कि इंग्लिश वाला ही वर्ड लिख रहा हूँ, तो आप इंग्लिश को पढ़ करके समझ लेना, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ 220 वोल्ट के विद्युत स्रोत से संयोजित करते हैं तो 0.05 एम्पियर विद्युत धारा लेती है। ये क्या है 0.05 एम्पियर? सर जी ये तो एम्पियर है, और एम्पियर सर विद्युत धारा का मात्रक है, मतलब कि आई बराबर 0.05 दिया हुआ है। और बोला बल्ब की शक्ति निकालना है, मतलब शक्ति के मतलब क्या समझे, P power, power को बोलते हैं ना शक्ति, पावर, और यही हमको निकालना है। तो चूंकि एक फार्मूला होता है P बराबर VI, ये भी मैंने बताया था, ये फार्मूला होता है P बराबर VI, है ना, पावर का फार्मूला था P बराबर VI। अब जब फार्मूला आपको याद रहेगा तो V का वैल्यू 220 और I का वैल्यू 0.05। अब इसको कर दो मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, देखो जी यहाँ पे 220 को 5 से गुना करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप चाहो तो ऐसे काट लो, ठीक है, काट लिया, मतलब पॉइंट काटा यहाँ पे आ गया, ऐसे पॉइंट में आने वाला है, ठीक है। पाँच दूना दस और ग्यारह दूना बाईस, देखिए कितना आसान से काटने पे आ गया ग्यारह। और ये ग्यारह को क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे वाट, क्योंकि P शक्ति का मात्रा क्या होता है, वाट होता है। यहाँ पे W जो वाट है क्या है, ग्यारह वाट है, मतलब पावर का मात्रक है ग्यारह वाट, पावर का मात्रक ही होता है वाट, शक्ति का मात्रक वाट आपको पता है ना, शक्ति का मात्रक वाट होता है, तो ग्यारह वाट। आगे समझ में कितना मजा आ रहा सवाल बनाने में, बहुत मजा आ रहा, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा भाई। देखो बिजली के बल्ब में 220 वोल्ट, सवाल घुमा घुमा के देता है आपको, घुमाना घुमा देना आपको भी। आप देखिए बिजली के बल्ब पर 220 वोल्ट लिखा हुआ है, मतलब V बराबर 220 वोल्ट लिखा हुआ है। 100 वाट, यहाँ पे W मतलब कार्य नहीं, कार्य रहता तो जूल लिखा रहता है यहाँ पे, अगर कार्य लिखा होता तो जूल लिखा होता जे, लेकिन W 100 W लिखा हुआ मतलब 100 वाट यहाँ पे है, और वाट किसका मात्रक है, पावर का मात्रक है 100 वाट, 100 वाट हो गया। बल्ब का प्रतिरोध और इससे प्रवाहित विद्युत धारा का मान निकालना, मतलब कि प्रतिरोध भी निकालना है डियर और विद्युत धारा का वैल्यू भी ज्ञात करना है, मतलब प्रतिरोध और विद्युत धारा दोनों निकालना, मतलब एक ही सवाल में दो दो, एक ही क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन, ओहो एक ही बार में दो सवाल। चलिए तो पहले एक वन बाय वन करके निकालते हैं। पहले हम क्या निकालते हैं, पहले विद्युत धारा निकाल लेते हैं। देखिए अभी फार्मूला मैंने बताया था, चूंकि एक फार्मूला ही बताया था मैंने, क्या बताया था फार्मूला, P बराबर पी बराबर भी स्क्वायर बटे आर. देखिए ये फार्मूला बताया था कि नहीं मैंने अभी अभी बताया ना, पी स्क्वायर, पी बराबर भी स्क्वायर बटे आर. हमको क्या निकालना, आर निकालना, तो क्रॉस क्यों ना कर लेते हैं, आर को इधर भेजते हैं, पी को इधर लाते हैं, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, भी स्क्वायर बटे पी हो जाएगा। आप देखो भी का वैल्यू कितना दिया, 220, और स्क्वायर है तो दो बार लिख देंगे 220, और पी का वैल्यू कितना है 100, दो दो जीरो काटो, बाईस को बाईस से गुना करेंगे तो चार सौ चौरासी, क्या जाएगा चार सौ चौरासी ओम। तो एक हमारा आंसर यहाँ पे हो गया, क्योंकि एक तो हमारा आंसर हो गया। अब हमको आई निकालना है तो है ना, तथा अब आप ओम का नियम से तो आपको पता है ना, ये तो ओम का नियम से भी निकाल सकते हो। देखिए V का वैल्यू दिया हुआ, R का वैल्यू आई दिया, वी आई, ओम का नियम से भी निकालिएगा तो भी आंसर आएगा, और ऐसे भी निकालिएगा तो भी आंसर आएगा, हम आपको बता देते हैं। तो पहले हम निकालते हैं आई का, चूंकि यहाँ पे P बराबर वी आई एक फार्मूला मैंने पढ़ाया था आपको, है ना, और I बराबर क्या हो जाएगा, P बटे V, है ना, P बटे V। P का वैल्यू कितना है, देखिए P का वैल्यू है 100 और V का वैल्यू है 220, हो गया ना। तो एक एक जीरो यहाँ से उड़ा दो और यहाँ हो जाएगा कितना, पाँच बटे ग्यारह, मतलब पाँच बटे ग्यारह, ये क्या है, आई मतलब विद्युत धारा, ये हमारा हो गया राइट आंसर। अगर हम जानते हैं सर कि ओम का नियम से बना के देखते हैं, आई बराबर क्या होता है, V बटे आर होता है, देखते हैं बना क्या आंसर आएगा। अच्छा V का वैल्यू कितना 220 और आर का वैल्यू कितना है चार सौ चौरासी, देखते हैं बना के शायद आंसर आ जाए। तो इसको काटो जी, ग्यारह से काटते हैं ना, ग्यारह चौक चौ, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है। और कटेगा, हाँ चार से कटेगा, चार पचे बीस, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस और ग्यारह चौक चौवालीस। देखिए चार से काटा, चार पचे बीस, ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है ना। तो देखिए ऐसे भी आ गया पाँच बटा ग्यारह और ऐसे भी आ रहा। तो आपको एक ठो बनाए, दूसरा जो भी है आप आराम से बना लीजिएगा। जो भी ये भी फार्मूला से आई का वैल्यू निकाल सकते हैं और इस फार्मूला से भी हम आई का वैल्यू एकदम आराम से ज्ञात कर सकते हैं। समझ में आ गया बहुत अच्छे तरीके से। चलिए अब दसवां सवाल पढ़ते हैं जी। आपको अभी छोड़ने वाले नहीं है डियर, ठीक है, जब तक पूरा सिखाएंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं। अब सवाल लास्ट हो रहा है, इसके बाद एक सवाल और है। यदि चालीस ओम क्या है ओम? ये है प्रतिरोध 40 ओम। प्रतिरोधक से 0.5 एम्पियर, ये क्या है? ये है सर विद्युत धारा है जी, zero one point five ampere. Ampere मतलब विद्युत धारा का मात्रक है। तो कितनी विद्युत शक्ति की खपत होती है, मतलब P, कितनी विद्युत शक्ति की खपत होती है, यानी कि P का वैल्यू निकालना है। अब देखो, चूंकि P बराबर VI पढ़ें, चूंकि P बराबर VI फॉर्मूला पढ़ें, हमको क्या निकालना है? P निकालना है। तो सर यहाँ तो R दिया हुआ, हाँ डियर R दिया हुआ, एक और फॉर्मूला होता है। अच्छा V का क्या फॉर्मूला होगा? V बराबर I R पढ़े कि नहीं पढ़े आप? तो हम V के जगह पे हम I R लिख सकते हैं, क्या बोलो, इंटू आई। तो यानी कि एक फार्मूला हो गया आई स्क्वायर आर. आप चाहो तो डायरेक्ट लिख सकते हो P बराबर आई स्क्वायर आर. तो मैंने बता दिया कैसे आया, P बराबर वी आई से V का वैल्यू बैठाया आई आर, और आई आई को आई से गुना किया तो आई स्क्वायर हो गया, अब आई स्क्वायर आर हो गया। अब डायरेक्ट अगर याद है तो डायरेक्ट लिख लीजिएगा P बराबर आई स्क्वायर आर. अब आई का वैल्यू कितना है जी यार, one point five into one point five into, और आर का वैल्यू कितना है 40। अब इसको कर दो मल्टीप्लाई, यानी कि 15 को 15 से गुना करेंगे तो 2.25 आ जाएगा गुना 40। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखो गुना करो, पंच चौक बीस, चार दूना आठ दो दस, चार दूना आठ दो दस, है ना, पंच चौक बीस के जीरो बचा दो, चार दूना आठ दो दस बचा एक, चार दूना आठ एक नौ, ठीक है ना। अब एक जीरो यहाँ पे, तो कितना अंक बाद पॉइंट है, दो अंक बाद पॉइंट है, दो अंक बाद पॉइंट देंगे, यानी कि कितना आ गया नाइन्टी, नब्बे वाट हो गया हमारा राइट आंसर। तो 90 वाट आ गया, मतलब हमारा जो है सही आंसर हो गया, बिल्कुल राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो ये रहा हमारा 10 क्वेश्चन। अब हम जो आगे सवाल बताने वाले, काफ़ी मज़ेदार वाला सवाल है और वो सवाल एग्जाम में आए दिन पूछते रहता है, उसको आपको बनाना बहुत ही ज़रूरी है डियर, ठीक है ना। तो चलिए ये सवाल है डियर, देखिए इसको कैसे बनाते हैं। समांतर क्रम और श्रेणी क्रम तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है जी, समांतर क्रम कैसे बनाते हैं और श्रेणी क्रम कैसे बनाते हैं ना। श्रेणी क्रम में एक लाइन से जोड़ देते हैं ना, पता है ना आपको, और समांतर क्रम में बटा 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 करके जोड़ते हैं, ठीक है ना, बटा बटा करके जोड़ते हैं। चलिए हम भी यहाँ पे बटा बटा कर देते हैं। सबसे पहला ए वाला बनाएंगे, ए वाला ई फॉर दिया हुआ, देखिए ये जो दिया हुआ है हम बना दें, फिगर बना लेते हैं, अच्छा चलो ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमारा दिया हुआ है, कोई दिक्कत, ऐसे कर लिया मैंने, देखो यार टेढ़ा कुबड़ा बन रहा, ठीक है, गुस्सा मत होना तुम लोग। ये कितना दिया हुआ है 25 ओम, मैं उतार क्यों रहा हूँ, चलो डायरेक्ट मैं बना दूंगा, ठीक है, अब डायरेक्ट बना दूंगा, 40 ओम 60 ओम, उतारने में टाइम जा रहा है, ठीक है। अब देखो ये जो श्रेणी है ना, ये जो श्रेणी ऐसे आई है, ऐसे आया है, ये दोनों श्रेणी क्रम में है। ये जो लाइन है ना प्रतिरोध, दोनों श्रेणी क्रम में मानना है, इसको क्या मानना है, श्रेणी क्रम में। तो श्रेणी क्रम को कैसे बनाएंगे, जब श्रेणी क्रम को पहले हल कर लेंगे। अब देखिए इसको हम करते हैं सॉल्यूशन। तो देखिए श्रेणी क्रम को हल करते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखेंगे, आर एस मतलब प्रतिरोध निकालना श्रेणी क्रम का, चालीस प्लस साठ कितना हो गया, सौ ओम, ऐसे हो गया। ये हमारा श्रेणी क्रम हो गया। अगर इसके बाद हम फिगर जाने कैसे बनेगा सर, तो देखिए फिगर अब ऐसे बनेगा, अब फिगर कुछ ऐसे बन जाएगा। देखिए ये दोनों को क्या किए, मिला दिए, ये दोनों जो श्रेणी क्रम है, ये जो देखो तिरछा तिरछे जब रहे तो समझना कि श्रेणी क्रम है, ठीक है। अब मिला दिए, अब ये हो गया हमारा सौ और ये टोटल कितना दिया, पच्चीस तो दिया होता, नीचे पच्चीस, चलो ऊपर सौ नीचे पच्चीस, जैसे मर्जी वैसे करो, कोई बात नहीं। अब ये हमारा समांतर क्रम है, क्या है, समांतर क्रम है, तो इसलिए लिखेंगे वन बटे आर पी पैरेलल, क्या फॉर्मूला होता है, वन बटे सौ प्लस वन बटे पच्चीस, उल्टा करके जोड़ना है ना। तो यहाँ पे मैंने ले लिया सौ एलसीएम, पच्चीस चौक सौ, सॉरी सौ एकम सौ, पच्चीस चौक सौ, तो पाँच बटे सौ, यानी कि यहाँ पे देखो हमारा क्या हो गया, वन बटे आर पी बराबर हो गया, काटो जी बीस पच्चीस सौ, यानी कि एक बटा बीस, क्या हो गया, एक बटे बीस। अब इसको क्रॉस गुना करोगे ना, क्रॉस गुना करोगे तो आर पी बराबर क्या हो जाएगा, बीस। देखिए एक हमारा आंसर हो गया बीस, आ गया समझ में। अब यहाँ पे बनाते हैं दूसरा सवाल। देखिए दूसरा सवाल कैसे बनाएंगे, पहले आठ है और ये बटा जो ऐसे दिया हुआ है इसको पहले हमको पहले ऐसे बनाना पड़ेगा, ऐसे, तो इसको समांतर क्रम को पहले मिलाना पड़ेगा। तो अब इसका फिगर तो उतारना ही पड़ेगा हमको डियर, नहीं तो, तो जगह नहीं बन पा रहा है ना। चलिए हम फिगर उतार लेंगे यहाँ पे तो बेहतर होगा। अच्छा इसको मैं मिटा दूँ, ये जो समझ में आ गया आपको अच्छे तरीके से, इसको मैं मिटाता हूँ। चलो पहले बना ही लेते हैं। देखिए बी नंबर है, सवाल दिया हुआ कैसे, ऐसे दिया हुआ है, और यहाँ से गया, ऐसे किया, ऐसे किया, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, ठीक है, ऐसे गया। तो ये जो है ना, ये है हमारा चार ओम, ये था हमारा आठ ओम, और ये भी था आठ ओम, और ये जो ऐसे करंट गया था मतलब प्रतिरोध जो था ऐसे। तो पहले हमको ये मिलाना पड़ेगा, यानी कि आर पी वन बटे आर पी निकालना पड़ेगा। कैसे, वन बटे एट प्लस वन बटे, समांतर क्रम को पहले हमको ऐसे ऐसे बनाना पड़ेगा सीरीज में। तो आठ आठ ले लिया एलसीएम, तो कितना वन प्लस वन यानी कि दो बटे आठ बोले तो एक बटे चार। अब यहाँ पे वन बटे आर पी है और वन बाई फोर है, तो क्रॉस गुना करेंगे तो क्या होगा, आर पी बराबर फोर हो जाएगा। एक तो हमारा ये हो गया। अब हमारा जो, अब हमारा जो बनेगा फिगर कैसे बनेगा, ये तो चार दिया हुआ था, अब ये मिलके बना, अब ये देखो चार, ये तो चार पहले से ओम दिया हुआ था, और ये जो दोनों मिलके बन गया कितना, चार ओम बन गया, और बाद में भी चार ही ओम लिखा होता। समझ में आया। अब ये सीरीज में हो गया, अब ये समांतर श्रेणी नहीं रहा, अब ये क्या हो गया, श्रेणी क्रम हो गया। इसलिए आर पी मतलब आर एस मतलब श्रेणी क्रम, एस मतलब सीरीज, पी मतलब पैरेलल, चार प्लस चार प्लस चार मतलब चार चार आठ चार बारह ओम।
हो गया आया समझ में। अब आपको ये दोनों होमवर्क देंगे, देखिए हम समझाते हैं आपको कैसे बनाना है। ये सी और डी होमवर्क रहेगा, नीचे कमेंट करना, ठीक है। सी का वैल्यू कितना आएगा और डी का वैल्यू कितना है। देखिए डी वाला क्या करेंगे, पहले इसको हम लोग ऐसे कर लेंगे, ठीक है। पहले इसको अलग से बनाना पड़ेगा तुमको और सीरीज ऐसे कर लेना, यानी कि जैसे अभी मैंने बताया वन बटा आठ, वन बटा आठ कर लेगा अलग से, इसको भी अलग से वन बटा बारह, वन बटा बारह करोगे तो ऐसे ऐसे बन जाएगा। उसके बाद तुम्हारा फिगर ऐसे बनेगा, तो ये आ गया कितना, इसका भी कुछ वैल्यू आएगा, इसका भी कुछ वैल्यू आएगा, फिर इसको श्रेणी क्रम में जोड़ देना दोनों को, आंसर आ जाएगा। इसको कैसे बनाओगे, देखो ये जो दिया हो ना, तो पहले आपको ये जो ये वाला ये जो दिया हो श्रेणी क्रम है, तो इसको पाँच पाँच दस जोड़ दोगे तो फिगर ऐसे बन जाएगा, ठीक है। और ये तो बीच में ऐसे था, अब इसको भी जोड़ना पड़ेगा श्रेणी क्रम में, बीस बीस चालीस हो जाएगा, तो ऐसे फिगर बन जाएगा ऐसे। अब ये हो गया, ये हो गया, ये सब तीनों क्या है समानता क्रम में है, तो वन बटे वन बटे वन बटे करके जोड़ना पड़ेगा। तो तुम लोग इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। इसी तरीके सवाल प्रतिरोध निकालने के लिए देता है कि किसी ऐसे देता है, डायरेक्ट दे देगा कि दो ओम, चार ओम, पाँच ओम दिया रहे तो इसका कुल, कुल, आ, समांतर क्रम ज्ञात करें, कुल समांतर क्रम। तो समांतर क्रम बोलेगा तो वन बटे two, one by four, one by five करके निक-, निकाल लेना है, है ना। और मतलब समांतर क्रम मतलब वन बटे आर पी ऐसे वाला फॉर्मूला, तो क्रॉस गुना भी होगा, ठीक है ना। और अगर श्रेणी क्रम बोलेगा तो डायरेक्ट इसको जोड़ देंगे, डायरेक्ट इसको क्या करते हैं जोड़ देते हैं फटाफट, तो आंसर हमारा आ जाएगा। तो उम्मीद है कि अब आपको विद्युत धारा से जो भी numerical पूछा जाएगा, मतलब ज़्यादा हार्ड भी सवाल नहीं पूछता है, numerical एकदम ईजी ईजी पूछता है, इतना ईजी कि आप इसमें से आराम से बना पाओगे। और नीचे जो मैंने बताया है इसका कमेंट तुम लोग करो अगर आपको समझ में आ गया है तो, नहीं तो मुझे बताओ और कैसा लगा आपको पढ़ के नीचे एक लाइक तो जरूर करना मेरे प्यारे, बिकॉज आपके लाइक से मैं बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा और आपके लिए बेहतर से बेहतर काम करूंगा और अच्छे तरीके से आपको पढ़ाने की कोशिश करूंगा। तो फिलहाल वीडियो को करूंगा लास्ट। अभी तक मेरे प्यारे लाल जिन्होंने अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाक से channel को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। ये वीडियो कम से कम जो है हजार लाइक पार होगा तब मैं इसको कुछ आगे इसके बारे में सोचने वाला हूं। That's all, thank you everyone, bye bye.